ताजा अपडेट और लेटस्ट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें भारत के चार दिव्यान तैराकों की रिले टीन में 36 किलोमीटर लंबा इंग्लिश चैनल 12 गंटे 26 मिनट में पार किया है इंग्लिश चैनल पार करने वाली ये पहली एशियाई टीन भी है किसी के सामने पैसों की दिक्कत आई तो उसने पिता की FD तुरवाई दोस्तों से उधार मांगा किसी को तानों का सामना करना पड़ा तो किसी ने जील में तैर कर प्रेक्टिस की और इंग्लिश चैनल पार करने का होसला जुटाया इस टीन में मध्यप्रदेश के सत्यंद्र सिंग लोहिया, राजस्थान के जगदीश चंद्र तैली, महराष्ट्रा के चेतन राउत और बंगाल के रिमो शाह शामिल थे रिमो ने बताया इंग्लिश चैनल को पार करना हर तैराक का सपना होता है उनके लिए यह एबरेस्ट पर फतह से कम नहीं होता 10 से 12 डिग्री सेलसेस तापमान में समुद्र की लहरों को चीरते हुए आगे बढ़ना उसी तरह से होता है जैसे एक परवतारोही बर्फ के पहार पर चड़ता है यह काम्या भी हमें युध्ध में विजए जैसा असास देती है ऐसे पार किया इंग्लिश चैनल इस रिले स्विमिंग में चारों तैराकों ने मिलकर को 36 किलोमेजर का सफर पूरा किया नियम के हिस बसे हर तैराक को एक घंटे तैर ना था और उसके बाद तीन अन्य तैराक अपनी पारी के हिसाब से एक एक घंटे तैर कर आगे बढ़ें इस अभियान की शुरुआत राजस्थान के जगदिश चंद्र तैली ने की उसके बाद दूसरा नंबर महराश्ट्रा के चेतन राउत तीसरा नंबर बंगाल के रिमो शाह और मध्यप्रदेश के सत्येंद्र का था इंग्लिश चैनल अट्लांटिक महसागर का हिस्सा है जो दक्षिनी इंग्लेंड को उत्तरी फ्रांस से अलग करता है और उत्तरी सागर को अट्लांटिक से जोड़ता है इसकी लंबाई 560 किलोमीटर है लेकिन तैरने के लिए इसकी मानक दूरी करीब 35 किलोमीटर है लहरों के साथ तैराग को इससे ज्यादा भी तैरना पड़ सकता है यदि आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करे हमारे चैनल को सब्स्प्राइब करना ना भूले धन्यवाद